हेलो फ्रेंड्स, एक फिर से स्वागत है आप लोगों का अपने चैनल LOAN HELP INDIA पे। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जिस एप्लीकेशन के बारे में, उस एप्लीकेशन का नाम है ICIC balance. जी हाँ दोस्तों, ये कोई बैंक के द्वारा एप्लीकेशन नहीं है, ये एप्लीकेशन ही का नाम है ICIC balance. और इस एप्लीकेशन से अगर आप लोग लोन लेने के लिए अप्लाई करने वाले हैं तो फिर ये वीडियो जरूर देखिएगा। और साथ ही में बात करेंगे इस एप्लीकेशन के बारे में कि क्या ये रियल है या फिर फेक है, और अगर आप इस एप्लीकेशन में फंस चुके हैं लोन लेके तो उससे आप लोग बाहर कैसे आ सकते हैं, ये भी मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर से जरूर वॉच कीजिएगा। और साथ ही में अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। जिस एप्लीकेशन के बारे में बात करेंगे दोस्तों, उस एप्लीकेशन का नाम है ICICI balance loan app. ये एक तरह की इंस्टेंट लोन ऐप है जो दावा करती है कि आपको इंस्टेंटली दो परसेंट तीन परसेंट इंटरेस्ट रेट पे एक लाख दो लाख तक का अमाउंट प्रोवाइड कर देगी। लेकिन ये बात जो दोस्तों है मैं बता देता हूँ कि पूरी तरह से फेक बात है, इसमें कोई भी सच्चाई नहीं है। ये आपको कोई लोन वगैरह नहीं देगी। लोन इसमें बस आपको दस परसेंट केस में मिलता है, वो भी कब मिलता है मैं आपको बता देता हूँ। जब आपके पास कोई पुराना फ़ोन होगा तभी दस परसेंट केस में आपको यहाँ पे लोन मिलेगा, क्योंकि पुराने फ़ोन की सिक्योरिटी काफ़ी अच्छी नहीं होती है, इसी वजह से ये लोग पुराने फ़ोन में लोन जल्दी दे देते हैं। और अगर आपके पास कोई नया एंड्रॉयड डिवाइस है जिसकी सिक्योरिटी काफ़ी अच्छी है तो वहाँ पे ये लोग आपको लोन नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि ये दोस्तों चाइनीज़ ऐप है और ये क्या करना चाहते हैं, आपका फ़ोन आपका डाटा हैक करना चाहते हैं। ICIC balance एक चाइनीज़ लोन ऐप है और ये आपके फ़ोन का डाटा हैक करना चाहती है। ऐसी एप्लीकेशंस को प्ले स्टोर पे बिल्कुल भी नहीं रहने का अधिकार है। इसके बावजूद भी ऐसी एप्लीकेशंस दो सालों से लगभग प्ले स्टोर पे आती जा रही है और लगातार बंद हो रही है, और सेम ग्रुप फिर से उस एप्लीकेशन को किसी और नाम से ले आता है। तो जितनी भी एप्लीकेशंस है उसको कोई एक या दो ग्रुप मिलकर रन कर रहा है प्ले स्टोर के ऊपर, जिसमें भी अभी आपको काफ़ी एप्लीकेशंस मिलेंगी, जिसमें से एक एप्लीकेशन है ICIC balance जो रिसेंटली आई है। और इसका अगर आप लोग रेटिंग चेक कीजिएगा तो काफ़ी अच्छा रेटिंग मिलेगा, जिससे आपको लगता होगा कि ये एक रियल ऐप होगा, लेकिन रियल ऐप नहीं है। लेकिन दस परसेंट केस में अगर आप लोन ले चुके हैं और इसमें फंस चुके हैं तो फिर आपको क्या करना चाहिए, और अगर लोन नहीं मिला है और इस पर साइन अप कर दिया तो भी आपको क्या करना चाहिए। तो सबसे पहला स्टेप जो होगा वो ये होगा कि इस ऐप को अपने फ़ोन से अनइंस्टॉल करना है। इस चाइनीज़ एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करना होगा अपने आपको फ़ोन से। ये एप्लीकेशन आपके डाटा को बेचने का भी काम करती है, आपके डाटा को सिर्फ और सिर्फ ऑक्यूपाई कर लेगी, आधार कार्ड, पैन कार्ड, आपकी फ़ोटोज़, और उसको फिर बेच देगी अदर कंपनी को, जहां से फिर आपको स्कैम और फ्रॉडस्टर के काफ़ी लगभग कॉल आना शुरू हो जाएंगे और मैसेजेस भी आना शुरू हो जाएंगे। तो ऐसी एप्लीकेशन पे कभी भी आप लोग साइन अप नहीं करें। और मेरे किसी भी वीडियो में मैं किसी भी एप्लीकेशन का प्रमोशन नहीं करता हूँ, इसी वजह से, क्योंकि ये सारी एप्लीकेशन फर्जी एप्लीकेशन है जो आपको ज़िंदगी भी बर्बाद कर सकती है। तो आखिर कैसे बचे इस एप्लीकेशन से अगर दस परसेंट केस में लोन ले चुके हैं तो? सबसे पहला स्टेप मैंने बता दिया कि आपको ऐप को अनइंस्टॉल करना होगा। लेकिन ये एप्लीकेशन वाले क्या करते हैं, बहुत तेज़ है, ये आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट को तुरंत हैक कर लेते हैं। जैसे ही आप इस पर साइन अप करेंगे आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट गई इन लोगों के पास, और साथ ही में फिर ये लोग आपके धमकी देंगे कि आपकी फ़ोटोज़ को एडिट करके और काफ़ी गंदी गंदी आपको बातें करेंगे, बहुत ही इस तरह से परेशान करने की कोशिश करेंगे। इन लोगों की जो लैंग्वेज होती है वो एब्यूजिव लैंग्वेज होती है, बहुत ही गंदी फ़ोटोज़ को एडिट कर देते हैं कि आप देख भी नहीं सकते, और वैसी फ़ोटोज़ को आपको वायरल करने की धमकी देते हैं, बोलते हैं कि हम आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में वो फ़ोटोज़ भेज देंगे, लेकिन वो फ़ोटोज़ दोस्तों रियल फ़ोटोज़ नहीं होती है। उस फोटो को देख के कोई भी पहचान सकता है कि वो एडिट की हुई फ़ोटो है, असल फ़ोटो नहीं है। तो आपको डरने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। ये लोग आपको सिर्फ डरा के और काफ़ी ज़्यादा पैसा आपसे लूटना चाहते हैं, लेकिन वो लूट आपसे वो लोग नहीं कर पाएंगे। करना क्या होगा तो सबसे पहले कि ऐप को अनइंस्टॉल करके अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट को फ़ोन में से डिलीट कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट अभी तक सेव रखी है तो उसको किसी भी पेज पर लिख लीजिए और आप ऐप को अनइंस्टॉल कर दीजिए और साथ ही में अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट को भी डिलीट कर दीजिए। और फिर सेम ऐप आपको करना होगा इंस्टॉल, और फिर उसके बाद जब आप उस पर साइनअप कीजिएगा तो आपके कॉन्टैक्ट का एक भी नंबर उसके पास पहुंच नहीं पाएगा और इस तरह से आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट दोस्तों बच जाएंगे। तो इस बात का आपको काफ़ी ख्याल रखना होगा। और साथ ही में ये लोग क्या करते हैं तो आपको लगातार कॉल करेंगे और मैसेज करेंगे। ये काफ़ी प्रॉब्लम है कि बहुत ज़्यादा कॉल और व्हाट्सएप पे मैसेज आते हैं, लगभग आपको सोने नहीं देंगे, जागने नहीं देंगे, हर टाइम कॉल करके आपको परेशान करेंगे, मैसेज करेंगे और धमकी देंगे ग्यारह बजे तक लोन दो नहीं तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा। और जो लोन का अमाउंट ये लोग मांगते हैं वो लगभग दो गुना से भी ज़्यादा मांगते हैं। अगर दो हज़ार का दोस्तों आपको इन केस लोन मिल चुका है तो ये लोग लोन मांगेंगे आपसे पाँच हज़ार से लेके दस हज़ार तक, यानी टू एक्स से भी ज़्यादा। तो इस तरह के एप्लीकेशन से आप लोग को बच के रहना चाहिए, बिल्कुल भी लोन नहीं लेना चाहिए। लेकिन अगर आपको इस तरह की कॉल और मैसेज ये लोग कर रहे हैं तो आपको डरने की कोई भी जरूरत नहीं है। इससे बचने का बहुत ही ईजी उपाय है मेरे पास। इसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों, जो अपना फ़ोन नंबर है वो टेन डेज़ के लिए आप अपना फ़ोन नंबर दोस्तों बंद कर दीजिए, टेन डेज़ के लिए ऑफ कर देते हैं। और व्हाट्सएप पे कोई भी इन लोगों को आप रिप्लाई नहीं देते हैं तो ये एप्लीकेशन वाले आपका पीछा ज़िंदगी भर के लिए छोड़ देंगे, आपको फिर कभी इन फ्यूचर में तंग नहीं करेंगे। इसकी दोस्तों हंड्रेड परसेंट गारंटी है। आप हमारे चैनल को इसी बात पे सब्सक्राइब करके रख लीजिए। अगर फ्यूचर में कोई दिक्कत हो तो आप लोग कहीं भी कमेंट कर सकते हैं कि मुझे सर दिक्कत हुई है, कभी इन फ्यूचर में आपको दिक्कत नहीं होगी, गारंटी के साथ मैं आपको लिख के दे रहा हूँ। तो ये आपको टेन डेज के लिए नंबर को ऑफ कर लेना है। सिंपली ये स्टेप आप लोग अपनाइए और आप इस एप्लीकेशन से छुटकारा पा, पा लीजिएगा। बाकी बात करें तो रिपोर्ट की, तो इस एप्लीकेशन को रिपोर्ट करना भी काफ़ी ज़रूरी है। तो C R P C at the rate government R B I dot government dot in पे आप लोग इसको रिपोर्ट कर सकते हैं। R B I dot government dot in ये एक मेल I D है। इस मेल I D पे चाहे तो आप इस एप्लीकेशन के खिलाफ एक रिपोर्ट भी भेज सकते हैं कि आपको ये एप्लीकेशन काफ़ी ज़्यादा परेशान कर रही है। ये आर बी आई का mail I D, official mail I D है, जिस पे आपको कंप्लेंट करते हैं तो इस एप्लीकेशन के खिलाफ जल्द कार्रवाई करके इस एप्लीकेशन को फरवरी या मार्च तक दोस्तों बंद कर दिया जाएगा। फरवरी से मार्च तक का मैं समय दे रहा हूँ, इसमें अंदर में इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से हटा देना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को अगर लाइक कीजिए और हमारे चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में बहुत जल्द।